पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता? पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता? मैं बताता हूँ। दोस्तों, हम पढ़ना तो चाहते हैं, पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बनना चाहते हैं, लेकिन क्या करें, पढ़ने में मन ही नहीं लगता। यह दुविधा किसी एक स्टूडेंट की नहीं है, बल्कि दुनिया के लाखों करोड़ों स्टूडेंट की है। लाखों स्टूडेंट अपने भविष्य को लेकर बड़े बड़े सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए मन लगाकर पढ़ाई करते हैं, परंतु कुछ समय बाद उनका मन पढ़ाई से बोर होने लगता है। जीवन के कसम कसम में उलझ कर वे अपने लक्ष्य से भटकने लगते हैं। ऐसे स्टूडेंट के लिए मैंने यह मोटिवेशन वीडियो बनाई है। इसे देखकर आपके अंदर पढ़ाई की आग लग जाएगी, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। दोस्तों, मुझे ये बताओ कि पढ़ने में तुम्हारा मन नहीं लगता तो किस चीज़ में लगता है? बताओ। चलो मैं ही बता देता हूँ। तुम्हारा मन लगता है दोस्तों के साथ फ़िल्म, राजनीति और क्रिकेट के विषय में डिस्कस करने में। तुम्हारा मन लगता है खूबसूरत तितलियों के आगे पीछे चक्कर लगाने में। तुम्हारा मन लगता है मोबाइल पर बिना मतलब टाइम पास करने में। और जानते हो मुझे ये सब कैसे पता है? क्योंकि मैं भी इसी सिचुएशन से गुजरा हूँ, इसलिए मैं इन बातों को सच्चाई से वाकिफ हूँ। जानना चाहते हो सच्चाई? तो सुनो, तुम जिन्हें अपना दोस्त कहते हो ना, वास्तव में वे तुम्हारे दुश्मन है, क्योंकि जो तुम्हें तुम्हारे लक्ष्य से दूर करे वह तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। जो तुम्हें गलत रास्ते पर ले जाए वह तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। शायद यह बात तुम्हें आज समझ में न आए, लेकिन एक न एक दिन इस बात को ज़रूर समझोगे। लेकिन अभी बस इतना समझ लो कि तुमसे अच्छा तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है, लेकिन खुद को तुम कभी धोखा नहीं दे सकते। अब तुम इसका यह मतलब मत समझ लेना कि तुम्हें तुम्हारे बाकी दोस्तों से दूर करना चाहता हूँ। मैं तो तुम्हें बस इतना बताना चाहता हूँ कि तुम्हारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है। तुम सबसे मिलना, सबसे बात करना, लेकिन टाइम पास नहीं करना। और सुनो, तुम जिन खूबसूरत तितलियों के आगे पीछे चक्कर लगाते हो ना, उन्हें एक न एक दिन पता चल ही जाएगा कि तुम आमिर खान नहीं फकीर खान हो। उसके बाद तुम उनके लिए डूबता सूरज बन जाओगे। और हाँ, अगर तुम समझते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप पर एडिटेड डीपी लगाने से तुम्हारी असलियत छुप जाएगी, तो ये तुम्हारी भूल है, क्योंकि कागज के फूल सिर्फ सजावट के काम आ सकते हैं, लेकिन पूजा तो असली फूलों से ही होती है। अब आते हैं तुम्हारे असली सवाल पर कि पढ़ाई में मन तुम्हारा क्यों नहीं लगता। तो हाँ दोस्त, अगर तुम्हारा मन पढ़ाई में नहीं लगता तो इसका मतलब है तुम्हारी जिंदगी में कोई मोटिव ही नहीं है, अपने ड्रीम्स को लेकर तुम्हारा विजन क्लियर ही नहीं है और तुम अपनी जिंदगी को लेकर गंभीर नहीं हो। इसलिए तुम सबसे पहले अपने लाइफ का कोई गोल डिसाइड करो कि तुमको लाइफ में क्या करना है, क्या अचीव करना है। फिर उसके अकॉर्डिंग अपना प्लान बनाओ कि इस गोल को अचीव करने के लिए मुझे क्या करने की जरूरत है। जरूरत तो दुनिया की सबसे पावरफुल चीज है। दोस्त, तुमने सुना ही होगा कि जरूरत इंसान से कोई भी काम करवा सकती है, चाहे वो उसे करना चाहे या नहीं चाहे। जैसे अगर तुम्हें बहुत जोर की प्यास लगी है तो तुम यह नहीं कहोगे कि गिलास उठाने का मन नहीं करता, तुम बस किसी तरह पानी पीना चाहोगे। जब तुम्हें भूख नहीं होती, तब तुम कह सकते हो कि खाने का मन नहीं है, लेकिन अगर तुम्हें ज़ोर से भूख लगी है तो तुम्हें भोजन के अलावा कुछ नहीं दिखाई देगा। इसलिए आज भले ही पढ़ाई में तुम्हारा मन नहीं लग रहा, परंतु जब ज़रूरत पड़ेगी तो टॉयलेट भी साफ़ करोगे। लेकिन अगर तुम ये नहीं चाहते कि तुम्हारी ज़रूरत तुम्हारी मजबूरी बन जाए तो अभी खुद से ये तीन सवाल करो। तुम्हारे जीवन का लक्ष्य क्या है? तुम अपने लक्ष्य को हासिल क्यों करना चाहते हो? और तुम्हारे लिए पढ़ना क्यों ज़रूरी है? और देखो कि तुम्हें क्या जवाब मिलता है। अगर तुम्हें जवाब मिले कि तुम्हारे लिए पढ़ना कोई ज़रूरी नहीं है तो फिर तुम्हें टाइम वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम बेहिचक पढ़ाई लिखाई छोड़कर अपने माँ बाप के टुकड़ों पर पल सकते हो। लेकिन अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें सच में पढ़ने की ज़रूरत है तो तुम्हारे लिए छोटी छोटी परेशानियाँ कोई मायने नहीं रखती। फिर तुम्हारी आलस, नींद, भूख और प्यास सब गायब हो जाएगी और तुम्हारे अंदर पढ़ाई की भूख जग जाएगी। फिर तुम्हें पढ़ाई के आगे और कुछ दिखाई ही नहीं देगा। इसके बाद भी अगर तुम्हारा मन पढ़ाई से भागे तो तुम एक बार अपने जीवन के बुरे दिनों को याद करना। जब किसी ने तुम्हें छोटा समझकर इंसल्ट की होगी, जब पैसों की कमी की वजह से तुम्हें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा होगा, जब किसी ने तुम्हें निकम्मा और गरीब समझकर छोड़ दिया होगा, जरा एक बार कल्पना करना कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारी फ़ीस भरने के लिए क्या क्या करते हैं। आँख बंद करके देखना अपने माँ बाप की आँखों के उन बुझते चिरागों को जो तुम्हारे सुनहरे भविष्य का ख्वाब देख रही है कि एक न एक दिन मेरा बेटा इन आँखों के बुझते चिरागों को रोशन करेगा। और उसके बाद भी तुम्हारे अंदर स्टडी मोटिवेशन की आग न लगे तो समझ लेना कि तुम्हारे अंदर शर्म नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। फिर तुम पढ़ाई लिखाई छोड़कर जो मर्ज़ी करे सो कर लेना। मगर इतना ज़रूर याद रखना कि एक दिन तुम छाती पीट पीट कर रोओगे, क्योंकि बिना एजुकेशन के किसी भी फ़ील्ड में सक्सेस हासिल करना मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि सक्सेस की गाड़ी एजुकेशन के ब्रिज से ही होकर गुजरती है। और आज के दौर में एक सक्सेसफुल व्यक्ति ही सुखी और खुशहाल जीवन जी सकता है। तो क्या तुम नहीं चाहते कि दुनिया तुझको झुककर सलाम करे? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम जहाँ खड़े हो वहाँ से लाइन शुरू हो? क्या तुम नहीं चाहते कि देश और दुनिया में तुम्हारा नाम हो? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे ऊपर गर्व महसूस करे? क्या तुम नहीं चाहते कि दुनिया की सारी सुख सुविधाएँ तुम्हारे कदमों में हो? अगर तुम चाहते हो तो इस मन को गोली मारो, चलो उठो और पढ़ाई करो। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके प्रश्नों का उत्तर ज़रूर देंगे। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर करना नहीं भूलें। आप चाहे तो हमारे साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।